सिखाते हैं आप लोगों को अपना वीडियो में अगर कॉपीराइट लगा हुआ है तो कैसे हटाएं, ठीक है। तो चलिए मेरे लैपटॉप में, ठीक है, तो सबसे पहले ओपन करेंगे गूगल क्रोम ब्राउज़र, ठीक है फ्रेंड्स। ओपन होने के बाद देखिए यहाँ पर यूट्यूब है, यूट्यूब में ओके करेंगे, ठीक है। यूट्यूब ओपन होने के बाद देखिए ओपन होने देते हैं, ओपन हो गया। इसके बाद यहाँ पर आइएगा, ठीक है, अपना लोगो में, ठीक है, लोगो में क्लिक कीजिएगा। देखिए यहाँ पर यूट्यूब स्टूडियो 3 नंबर में, ठीक है, यूट्यूब स्टूडियो को क्लिक करेंगे। यूट्यूब स्टूडियो को क्लिक करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, देखिए इस तरह का आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ कंटेंट है, कंटेंट में जाइएगा, कंटेंट में क्लिक कीजिएगा। कंटेंट में क्लिक करने के बाद देखिए आपका जितना वीडियो है अपलोड किया हुआ सब आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसमें आप देखिए यहाँ पर एरो का निशान दिखा रहा है, यहाँ पर दबाइएगा, ठीक है। यहाँ पर दबाने से copyright claim, ठीक है, एक copyright claim में क्लिक कीजिएगा। आपका वीडियो में अगर copyright claim है तो बताएगा। देखिए मेरा एक वीडियो में copyright claim बता रहा है, ठीक है। तो मैं इसको कैसे हटाऊंगा आप देखिए, ठीक है। यहाँ पर आइए, देखिए copyright claim दिखा रहा है वहाँ पर। उसके बाद सी डिटेल्स, ठीक है, सी डिटेल्स में जाइएंगे। सी डिटेल्स में जाने के बाद देखिए इस तरह का इंटरफेस आएगा, देखिए, ठीक है, एल ऑप्शन आएगा। इसमें देखिए कॉपीराइट ओनर, ठीक है, यहाँ पर नाम बता रहा है कि ये आपको कॉपीराइट दिया है, इसका म्यूजिक यूज किए हैं, ठीक है। तो इसमें कितना से कितना मिनट का यूज किए हैं, 8:42 से 11:33 तक पूरा वीडियो में कॉपीराइट लगा हुआ है, ठीक है। तो उसको हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको पता चल गया कितना में क्या है। तो उसके लिए सबसे पहले सेलेक्ट एक्शन में जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद ये देखिए कैंची का ऑप्शन बता रहा, ठीक है, इसमें क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद ये नीचे आ जाएंगे, तो यहाँ पर आपको टाइम चेंज कर देना है, ठीक है। शुरू से लगा हुआ है तो इसको टाइम चेंज कर देना है फ्रेंड्स, ठीक है। मैं करता हूँ, फिर कंटिन्यू करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है।
उसके बाद ट्रिम, ठीक है, इस तरह से करेंगे। देखिए थोड़ा सा प्रोसेसिंग लगा इस तरह का, और उसके बाद आपका वीडियो का copyright claim हट जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स मेरा वीडियो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आ गया होगा तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो okay friends, thank you, bye.